हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम class 12 maths का जो Chapter 7 है इंटीग्रल्स, उसकी एक्सरसाइज, exercise 7.2 के क्वेश्चंस करेंगे। तो इस exercise 7.2 के अंदर जो टॉपिक डिस्कस है इंटीग्रेशन का वो है इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन। ठीक है, इंटीग्रेशन बाय सब्सटीट्यूशन। इसमें क्या होता है, जैसे कोई फंक्शन है एफ ऑफ एक्स समझ लो, उसको हमें इंटीग्रेट करना है डॉट डी एक्स, लेकिन ये फंक्शन कुछ कॉम्प्लिकेटेड है, अपना सिंपल सिंपल फॉर्मूला से इसका इंटीग्रेशन नहीं हो पा रहा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पर किसी कॉम्प्लिकेटेड से एक्सप्रेशन को, है ना, किसी कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन को टी बोल देते हैं। एक्स के अंदर ही होता होगा कुछ ना कुछ, उसको टी बोल देंगे। अब एक टाइप से एक्स में कोई एक्सप्रेशन था, पूरा फंक्शन एक्सप्रेशन में था, पूरा इंटीग्रेशन एक्स में हो रहा था, हम उसको टी एक नए वेरिएबल के अंदर रिप्लेस कर रहे हैं। तो यहाँ पे जो चीज़ें हैं ना वो भी रिप्लेस हो जाती है। जैसे डी एक्स है उसकी जगह डी टी आ जाएगा, ये जो फंक्शन एफ ऑफ एक्स है उसकी कोई शक्ल बदल जाएगी, समझ लो कि एच ऑफ टी आ गया। ठीक है, यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान रखना कि पहले यहाँ पे डी एक्स आया, आया करता था, अब यहाँ पे डी टी आने लगेगा। अब ये प्रोसेस ऐसे नहीं कि जब हम सिंपली एक्स की जगह टी पुट कर देंगे, ऐसे नहीं। ये जो चीज़ हम मानेंगे ना, जो सब्सटीट्यूशन हम यहाँ पे लगाएंगे उसको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो टी की जगह डी टी आ जाएगा और एक्स जो निकलेगा वो डी एक्स ऐसे रिप्लेस हो जाएगा। अभी हम करके देखेंगे, है ना, इसको करके देखेंगे। लेकिन इसमें सबसे इनोवेटिव बात यह है कि आपको सोचना पड़ेगा खुद से कि हम किस चीज़ को किस चीज़ से सब्सटीट्यूट करें। कई बार आपने देखा होगा वो इनवर्स ट्रिगोनोमेट्री वाले क्वेश्चन आया करते थे, तो हम एक्स की जगह टेन थीटा पुट कर, पुट कर दिया करते थे, एक्स की जगह साइन थीटा डाल दिया करते थे, है ना। तो ये तो एकदम मतलब एक्स की जगह पुट करना हो गया। अब यहाँ पे क्वेश्चन में कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं कि एक्स की जगह हम कुछ रखेंगे। हो सकता है अंडर रूट एक्स को हम टी मान ले, हो सकता है कि किसी साइन एक्स को हम टी मान ले, हो सकता है कि किसी टेन इनवर्स एक्स को हम टी मान ले, है ना, ऐसा भी हो सकता है। एक कॉम्प्लिकेटेड से एक्स वाले एक्सप्रेशन को हम सिंपल सा टी मान ले, या फिर सिंपल से एक्स को हम कुछ नया साइन टी या साइन थीटा ऐसा कुछ मान ले। तो दोनों ही टाइप के सब्सटीट्यूशन लग सकते हैं। कुल मिला के हमें सब्सटीट्यूशन लगाना है, यही अपने लिए थोड़ा क्रिएटिव चीज़ होगी इस एक्सरसाइज के अंदर। अगर आप ये जान लोगे कि किसी क्वेश्चन में हम किस चीज़ को टी मानेंगे तो समझ लो कि आपका 90% काम हो जाएगा। उसके बाद में बस आपको सोल्व करना, आगे बहुत सिंपल चीज़ें मिलेगी। तो इसका मैं एक, एक छोटा सा एक जनरल कंसेप्ट बता देता हूँ कि हम जनरली सब्सटीट्यूशन किस हिसाब से करते हैं। तो उसका एक स्टेटमेंट लिख देता हूँ मैं यहाँ पर। तो दोस्तों मेन बात यह है, जनरली उस फंक्शन को टी मान लेते हैं जिसका डिफरेंशिएशन dx के साथ मौजूद हो। ठीक है, जिसका डिफरेंशिएशन किसके साथ मौजूद हो, dx के साथ ही मौजूद हो। ठीक है, ऐसा हम जनरली फॉलो करते हैं। कई बार हम कोई कॉम्प्लिकेटेड सा एक्सप्रेशन होता है ना, उसी को टी मान लेते हैं, लेकिन वो भी सिंपल क्वेश्चंस के अंदर होता है। और जनरली आप ये कितना भी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हो, कहीं ना कहीं आपको ये हिंट ज़रूर मिल जाता है, dx के साथ में डिफरेंशिएशन जिसका होगा ना उसको हम टी बोल देंगे। खैर इन चीज़ों को हम अप्लाई करना सीखते हैं। जैसे यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर वन, क्वेश्चन नंबर वन से लेके बहुत सारे क्वेश्चन है। अगर आप देखोगे ना तो शानदार शानदार क्वेश्चन है exercise 7.2 में।
तो इन सभी क्वेश्चंस में हमें सब्सटीट्यूशन यूज में लेना। और एक और चीज़ मैं बताऊं, इस exercise 7.2 से पहले जो यहाँ पर थ्योरी है ना, तो वहाँ पर हमें चार फॉर्मूले मिल जाते हैं, integration of tan x, cot x, sec x और कोसेक एक्स। तो वो फॉर्मूले भी आप याद कर लेना, अपनी जो फॉर्मूला लिस्ट है ना उसको अपडेट कर लेना, वो चार फॉर्मूले भी उसमें जोड़ लेना, वो भी यहाँ पे उनकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो देखो question number one, two x upon one plus x square, हमें इसको इंटीग्रेट करना है। इंटीग्रेट करना मतलब इसको प्रॉपर फॉर्मेट में डालते हैं, integration of this two x upon one plus x square dot d x. अब यहाँ पर नॉर्मल फॉर्मूला से ही इसका इंटीग्रेशन पॉसिबल नहीं है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, किसी न किसी को सब्सटीट्यूट वगैरह यहाँ पे सब्सटीट्यूशन लगाना पड़ेगा। कैसे करेंगे, देखो दोस्तों, जनरली उस फंक्शन को t मान लेते हैं जिसका डिफरेंशिएशन dx के साथ मौजूद हो। तो यहाँ पर किसको t मानेंगे, क्या मैं 2x को t मानूंगा क्या? 2x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, 2, 2 dx के साथ मौजूद है, उससे फ़ायदा क्या होगा, कुछ भी फ़ायदा नहीं होगा। हमें आसान भी बनाना है, इसके साथ साथ में आसानी भी होनी चाहिए। तो देखो दोस्तों, मैं अगर एक्स स्क्वायर, जो नीचे एक्सप्रेशन है ना एक्स स्क्वायर, अगर मैं उसको t मानूंगा तो एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, two x, two x d x के साथ मौजूद है, हाँ बिल्कुल है, देखो इसके बगल में ही खड़ा है यहाँ पे, है ना, साथ साथ मतलब ऐसे डी एक्स के साथ में यहाँ पे ऐसे मौजूद होना चाहिए, मल्टीप्लाई में मौजूद होना चाहिए, ठीक है। तो यही कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर को मैं टी बोल देता हूँ। एक और चीज़, इसको अगर और आसान बनाना है, क्योंकि अगर आप एक्स स्क्वायर को टी बोलोगे तो नीचे बन जाएगा वन प्लस टी, इससे बढ़िया कि आप पूरे को ही टी बोल दो, है ना। तो मैं क्या मान लूँगा, let one plus x square equal to t. अब ये सही हो गया, अब नीचे पूरा टी बन जाएगा। यही है सब्सटीट्यूशन, यही है मेन चीज़ सब्सटीट्यूशन की। एक ही क्वेश्चन में बस आपको थोड़ा सा इनोवेटिव होके, क्रिएटिव होके आपको ये सोच लेना है कि हमें किसको टी मानना है। तो देखो अब यहाँ पर क्या बनेगा, हमें यहाँ पर एक्स का जो वेरिएबल चल रहा था वो अब टी वेरिएबल में चलने लगेगा। तो जो एक्स के रिस्पेक्ट में हम इंटीग्रेट करते थे ना, वो भी चेंज हो जाएगा, वो वेरिएबल भी चेंज हो जाएगा, वहाँ पर भी अब dt आने लगेगा। तो उसके लिए कैसे काम करना पड़ेगा, देखो हमें dt लाने के लिए इस t को डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो मैं, आप चाहो इस पूरे एक्सप्रेशन को t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, चाहो तो x के रिस्पेक्ट में कर दो, या फिर आप इसको नॉर्मल डिफ्रेंशिएशन कर दो, जैसे वन का क्या हो जाएगा जीरो, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा टू एक्स, लेकिन x का डिफ्रेंशिएशन x में चेंज आ जाएगा डी एक्स, ऐसे t में क्या चेंज आ जाएगा dt आ जाएगा। ये चीज़ समझ गए आप, नॉर्मल डिफरेंशिएशन। अगर आप इसको ऐसे, ये चीज़ समझ में नहीं आ रही ना, तो आप इसका x के रिस्पेक्ट में कर दो। चलो, तो वन का क्या हो जाएगा जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स और t का क्या हो जाएगा d t by d x. इस एक्सप्रेशन से भी आप यही पाओगे, इस डी एक्स को ना, इस नीचे वाले डी एक्स को इधर भेज देना, तो टू एक्स बराबर two x into d x बराबर क्या हो गया, डी टी हो गया। अब से हम ना तो एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे ना टी के रिस्पेक्ट में करेंगे। अगर एक्स आ रहा है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई में डी एक्स रख देंगे, अगर टी आ रहा तो डी टी रख देंगे। तो उससे क्या होता है कि अपनी अपनी एक स्टेप बच जाती है। तो ये सब्सटीट्यूट कर देता हूँ मैं, वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी रख दूंगा और टू एक्स डी एक्स को डी टी रख दूंगा। देखो आई बराबर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ यहाँ पे two x into d x है, ये पूरा का पूरा डी टी से रिप्लेस हो गया, डिवाइड बाई नीचे वन प्लस एक्स स्क्वायर उसकी जगह टी आ जाएगा, ठीक है। तो डी एक्स के साथ में ये जो कॉम ये टू एक्स है ना, ये एक साथ जाना ज़रूरी है, एक साथ कन्वर्ट होना ज़रूरी है। अब यहाँ पर आ गए हम डी टी अपॉन टी, एक टाइप से हमें वन बाई टी का इंटीग्रेशन करना है, तो वो फॉर्मूला लिस्ट तो आपको याद होनी चाहिए। इंटीग्रेशन के क्वेश्चन करने का मज़ा तभी है जब आपको सारे फॉर्मूला याद हो। वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग ऑफ एक्स, तो यहाँ पे क्या है वन बाई टी है, तो वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, लॉग ऑफ टी, तो ऐसा हो जाएगा लॉग ऑफ टी। लॉग के अंदर जो भी एक्सप्रेशन होता है उसको हम मॉडुलस लगा के लिख देते हैं ताकि नेगेटिव पॉजिटिव वाला लफड़ा ना रहे, हमेशा पॉजिटिव ही मिले, प्लस सी। अब अगेन क्योंकि क्वेश्चन में वेरिएबल था एक्स है ना, तो आंसर भी एक्स में आना चाहिए, तो हम वापस टी की वैल्यू रख देंगे। टी की वैल्यू क्या है, one plus x square, log of modulus one plus x square plus c, ठीक है। हम यहाँ पे सब्सटीट्यूशन इसीलिए लगाते हैं ताकि अपना क्वेश्चन आसान हो जाए, इंटीग्रेट हो जाए, फिर वापस हम जो टी की वैल्यू है ना वो वापस यहाँ इसमें, इसमें डाल देते हैं। तो अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर टू ये है, log x का whole square divide by x, हमें इसको इंटीग्रेट करना है। तो एक तरीके से इसको अगर हम एक पैटर्न में डालेंगे तो क्या बन जाएगा ये, integration of log of x का whole square divide by x dot d x. तो अब इसमें ऐसे डायरेक्ट फॉर्मूला से तो नहीं हो पाएगा, इसको हमें कुछ ना कुछ सब्सटीट्यूट करना पड़ेगा। तो देखो दोस्तों log x किसको टी माना जाए, जनरली उस फंक्शन को टी मान लेते हैं जिसका डिफरेंशिएशन डी एक्स के साथ मौजूद हो। तो log x को टी मानूंगा या log x के पूरे होल स्क्वायर को टी मानूंगा या फिर ये, ये जो नीचे की तरफ x है उसको टी मानूंगा। तो एक चीज़ हम यहाँ, यहाँ पे कुछ सोचते हैं, कुछ उल्टा सुल्टा करना करेंगे तब जाके हमें पता चलेगा। तो अगर मैं log x को टी मानूँ तो इसका डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, log x का डिफरेंशिएशन क्या होगा, वन बाई एक्स होगा, है ना। क्या log x का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स ये डी एक्स के साथ मौजूद है क्या? हाँ बिल्कुल है। देखो डी एक्स के साथ मौजूद होने का मतलब ये है कि डी एक्स के साथ में वन बाई एक्स होना चाहिए। तो डी एक्स के साथ में है ना वन बाई एक्स, एक्स नीचे की तरफ है, एक्स नीचे की तरफ है, लेकिन वन बाई एक्स तो डी एक्स के साथ में ही खड़ा है। तो ये चीज़ सही है, हम log x को क्या मान लेंगे, टी मान लेंगे। कुछ बच्चे सोचेंगे कि यार log x के पूरे होल स्क्वायर को टी मान ले, अगर मैं log x के होल स्क्वायर को टी मानूंगा तो इसका डिफरेंशिएशन डी एक्स के साथ होना चाहिए। तो चलो इसको डिफरेंशिएट करके देखो, पहले मैं होल स्क्वायर का करूँगा तो टू लॉग एक्स हो जाएगा। अब मैं लॉग एक्स का करूँगा तो वन बाई एक्स, तो लॉग एक्स के होल स्क्वायर को तो टी मान लिया, वो तो फिर टी में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन अब यहाँ पे एक्स्ट्रा डी एक्स के साथ में two log x one by x, यहाँ पे two log x one by x नहीं है, है ना, और यहाँ पर ओनली वन बाई एक्स ही है, यहाँ पे एक्स्ट्रा लॉग एक्स नहीं है, लॉग एक्स की पावर थ्री नहीं है, ओनली टू ही है, तो वो दिक्कत हो जाएगी फिर। तो समझ रहे हो, यहाँ पे हम लॉग एक्स को ही टी मानेंगे, तो सब्सटीट्यूशन हम यहाँ पे लगा देते हैं। सब्सटीट्यूशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे let log x equal to t, log x को हम टी मान लेंगे। तो अभी डी एक्स का भी जुगाड़ करना पड़ेगा, हम लॉग एक्स को इसकी जगह टी रख देंगे, लेकिन डी एक्स भी साथ ही साथ जाता है। तो क्या होगा, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, वन बाई एक्स, और एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स बराबर टी का क्या हो जाएगा डी टी। अगर आपको ये डी एक्स और डी टी ये अलग अलग हमने डायरेक्ट एक्स का डी एक्स टी का डी टी कैसे लगा दिया, ये चीज़ समझ में नहीं आ रही ना, तो आप इस पूरे को ही टी के रिस्पेक्ट में कर लो या पूरे को ही एक्स के रिस्पेक्ट में कर लो। यहाँ पर मैं वैसे किसी के भी रिस्पेक्ट में नहीं कर रहा, सीधा सीधा चेंज जो चेंज होता है ना वो शो कर रहा हूँ। एक्स का डी एक्स हो गया, टी का डी टी हो गया, ये मतलब डायरेक्ट हो जाता है, इससे अपनी एक स्टेप बच जाती है। तो ये सारा चीज़ें मैं सब्सटीट्यूट कर देता हूँ। तो अपना क्वेश्चन क्या बन जाएगा, आई बराबर इंटीग्रेशन ऑफ लॉग एक्स की जगह आ जाएगा टी, तो लॉग एक्स का होल स्क्वायर बोले तो टी का स्क्वायर, फिर डी एक्स बटा एक्स है, देखो डी एक्स बटा एक्स है, ये ये डी एक्स बटा एक्स ये किस में कन्वर्ट हो जाएगा, डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इसकी जगह आ गया टी स्क्वायर और इसकी जगह आ गया डी टी। तो टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन अब देखो कितना आसान हो गया, सब्सटीट्यूशन का यही फ़ायदा है, आसान हो जाता है एक्सप्रेशन। टी स्क्वायर का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, इसको हम एक्स की पावर एन के तरीके से कर लेंगे अगर आपको पता हो तो। मैं कहता हूँ ये चीज़ याद कर ही लो, रट लो एकदम। एक्स की पावर एन में क्या होता है, पावर में एक पावर और बढ़ जाती है, इंटीग्रेशन में पावर बढ़ जाती है, और नीचे जो पावर बढ़ी हुई पावर है ना वो नीचे आ जाती है। तो यहाँ पे टी स्क्वायर है तो स्क्वायर प्लस वन तो टी क्यूब हो जाएगा, डिवाइड बाई थ्री नीचे भी आ जाएगा, प्लस सी। अब हम टी क्यूब की वापस वैल्यू डाल देंगे, तो टी की वैल्यू क्या है, टी की वैल्यू है लॉग एक्स, ये जो हमने मानी है। तो यहाँ पे आ जाएगा लॉग एक्स, लॉग एक्स की होल पावर थ्री डिवाइड बाई ये तीन है, तीन प्लस सी। ठीक है, आप यहाँ पे एक्स पे मॉडुलस लगाना चाहो तो लगा लेना, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन में पहले से मॉडुलस लगा हुआ था नहीं। तो आई होप ये चीज़ आपको समझ में आ रही है सब्सटीट्यूशन। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर थ्री। यहाँ पे ये लिखा हुआ था one upon x plus x log x, तो उसको मैंने इंटीग्रेशन के ढांचे में डाल दिया। अब यार यहाँ पे सोचो कि किसको हम टी माने, यहाँ पर अभी थोड़ा सा हमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है, लेकिन जब भी लॉग एक्स आता ना तो यार एक हिंट तो आपके पास मैं अभी दे देता हूँ, जब भी लॉग एक्स आता तो जनरली हम लॉग एक्स को टी मानते हैं, जनरली बोल रहा हूँ, ऐसे हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। और इसको एक और हिंट है लॉग एक्स को टी मानने का कि आपको ना इसका डिफरेंशिएशन बोले तो वन बाई एक्स ये आपको कहीं ना कहीं दिख जाएगा।
एक कॉम्प्लिकेटेड सा एक्सप्रेशन जो होता है ना उसका डिफरेंशिएशन आपको दिखने लग जाएगा, तो ये भी धीरे धीरे फीलिंग आने लगती है। तो यार यहाँ पर तो अभी ऐसा कोई हिंट दिख नहीं रहा है, यहाँ पे वन बाई एक्स है लेकिन ये तो इसके साथ में जुड़ा हुआ है। लेकिन एक चीज़ देखो यार, यहाँ पे डिनोमिनेटर के दो पार्ट्स है, एक्स है और एक्स लॉग एक्स है, इन दोनों में एक्स कॉमन आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा? पहले एक्स कॉमन ले लेता हूँ मैं, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, एक्स कॉमन ले लिया, वन अपॉन एक्स कॉमन लिया तो क्या बच जाएगा, वन प्लस लॉग एक्स बच जाएगा, डॉट डी एक्स हो गया। यहाँ पर जो लॉग एक्स है ना, अब देखो अगर मैं इस लॉग एक्स को टी मानूंगा तो इसका डिफरेंशिएशन, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या, वन बाई एक्स, वो यहाँ पर है प्रेजेंट। देखो वन बाई एक्स, वो भी किसके साथ, डी एक्स के साथ में है ना प्रेजेंट, कहीं अंदर छुपा हुआ थोड़ी है, इसकी तरह थोड़ी है छुपा हुआ, यहाँ पर ये ऐसे प्रेजेंट है। तो अब ये फ़ायदा हो गया। अब मैं लॉग एक्स को टी बोल दूंगा, तो यार लॉग एक्स को टी बोलूँगा, इस वन ने क्या बिगाड़ा है, जब हम लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन करते हैं, लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स होता है, तो अगर मैं इसमें वन जोड़ दूंगा, वन प्लस लॉग एक्स, इसका डिफरेंशिएशन भी तो वन बाई एक्स होता है, क्योंकि वन का तो हो जाएगा जीरो और लॉग एक्स का ही बचेगा। तो इस पूरे को ही क्यों ना मान लिया जाए, पूरे को ही छोटा सा नंबर बना देते हैं ताकि और ज़्यादा आसानी हो जाए दिखने में। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, यही सब्सटीट्यूशन लगा दूंगा। एक चीज़ आप नोटिस करोगे अपना इस बार ना इन क्वेश्चंस के अंदर आप भी ये काम करना, रफ में, रफ को थोड़ा ज़्यादा यूटिलाइज करना, ठीक है, अच्छे से हर क्वेश्चन में कभी आगे जाके सोचना, कभी पास्ट में जाके सोचना, फ्यूचर में जाके सोचना, तो आपको धीरे धीरे ना सब्सटीट्यूशन कैसे करते हैं उसका आइडिया पता चल जाएगा, कहाँ करते हैं। तो खैर यहाँ पे सब्सटीट्यूशन लगाते हैं, किसको मैं टी मानूँ, वन प्लस लॉग एक्स को टी मान लेता हूँ, one plus sorry one plus log x, यहाँ पे लॉग एक्स से बराबर टी, इसको मैंने टी मान लिया। तो इसको डिफरेंशिएट करूँगा ताकि ये डी एक्स को भी मैं डी टी में कन्वर्ट कर सकूँ, तो क्या हो जाएगा, वन का तो जीरो हो जाएगा, लॉग एक्स का हो जाएगा one by x into d x बराबर टी का क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये one by x into d x है, ये डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा, ये वन बाई एक्स और ये डी एक्स, ये तो हो जाएगा डी टी में कन्वर्ट, और वन प्लस लॉग एक्स ये हो जाएगा टी में कन्वर्ट। तो आफ्टर सब्सटीट्यूशन अपना एक्सप्रेशन देखो कैसा दिखेगा, आई बराबर integration of one upon x और डी एक्स, ये हो जाएगा डी टी में कन्वर्ट, तो डी टी आ जाएगा यहाँ तो one upon लो वन प्लस लॉग एक्स, तो वन प्लस लॉग एक्स की जगह टी, तो नीचे की तरफ टी आ जाएगा। इसको हम इंटीग्रेट करें तो ये बन जाएगा I equal to one upon t का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग टी, तो यहाँ पर बन जाएगा लॉग ऑफ टी, मैं यहाँ पे मॉडुलस टी लगा देते हैं प्लस सी, टी की जगह वापस वैल्यू डाल देंगे क्या, वन प्लस लॉग एक्स, तो ऐसा बन जाएगा I equal to Log of modulus, modulus के टी, टी के अंदर क्या जाएगा, one plus log x plus c, ठीक है। आई होप आपको सब्सटीट्यूशन समझ में आ रहा है कब कहाँ क्या लगाते हैं। इसमें आपको एक तो क्वेश्चन पे नज़रें जमाई रखनी है, है ना, मतलब आपका प्रेजेंस वो प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए, और आपको डिफरेंशिएशन के फॉर्मूलेज याद हो, इंटीग्रेशन के याद हो, तो आप इजीली समझ सकते हो। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर फोर, इंटीग्रेशन किसका करना हमें, sine x into sine of cos x dot d x. तो इसको हमें इंटीग्रेट करना है। तो यहाँ पर नॉर्मल तो ये हो नहीं पाएगा ना, क्योंकि यहाँ पे दो फंक्शन मल्टीप्लाई में भी है, तो हमें कुछ ऐसा सोचना पड़ेगा। जनरली उस फंक्शन को टी मान लेते हैं जिसका डिफरेंशिएशन डी एक्स के साथ मौजूद हो। तो यार यहाँ पर डी एक्स के साथ क्या मौजूद है, यहाँ पर डी एक्स के साथ तो एक तो ये मौजूद है और एक ये मौजूद है, तो हम किसको टी माने। तो देखो ये तो किसका डिफरेंशिएशन होगा, ये पहले खुद ही कॉम्प्लिकेटेड है। तो साइन एक्स किसी का डिफरेंशिएशन होता है, साइन एक्स किसके डिफरेंशिएशन में आता है, कोस एक्स के डिफरेंशिएशन में साइन आता है ना, तो हम साइन के अंदर जो फंक्शन है ना कोस एक्स, उसको टी मान लें, तो ये साइन ऑफ कोस एक्स ये तो बन जाएगा साइन टी, और कोस एक्स का जो डिफरेंशिएशन होगा minus sine x d x है ना, वो अपना डी टी में कन्वर्ट, डी टी में चला जाएगा। तो यही चीज़ लगा देते हैं हम यहाँ पर, किसको टी माने, कोस एक्स को टी मान लेते हैं, क्योंकि इसका differentiation minus sine x, minus तो नहीं है, माइनस तो एडजस्ट, एडजस्ट हो जाएगा, वो तो कांस्टेंट है। ये जो साइन एक्स है वो डी एक्स के साथ में प्रेजेंट है, ठीक है। तो इसको यहाँ पे लगा देते हैं सब्सटीट्यूशन, किसको टी मानूँ मैं, कोस एक्स को, कोस एक्स को मैं टी मान लेता हूँ। तो अभी इसको, इसको तो टी रख देंगे, लेकिन डी एक्स का भी हटाने का जुगाड़ है, तो इसको मैं डिफ्रेंशिएट कर देता हूँ। कोस एक्स का क्या होगा, माइनस का साइन एक्स, एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स बराबर डी टी हो जाएगा। माइनस को उधर भेज दो तो क्या हो जाएगा साइन एक्स डी एक्स बराबर माइनस का डी टी। तो ये जो है ना ये साइन एक्स और ये अपना ये d x, sine x d x की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस डी टी, और साइन कोस एक्स बन जाएगा साइन कोस एक्स की जगह टी, साइन टी बन जाएगा। तो ऐसा कुछ होएगा after substitution, I equal to integration of sine x d x की जगह माइनस डी टी, तो माइनस तो यहाँ लगा देता हूँ, डी टी हम लास्ट में लगाते ही हैं। Sine of cos x, cos x की जगह टी आ जाएगा, तो साइन ऑफ टी यहाँ पे बच गया, ठीक है। यहाँ पे ये जो साइन है ये यहाँ पे बचा हुआ है, क्योंकि इसके अंदर कोस एक्स है तो वो साइन टी बन जाएगा ऐसे। तो अब यार साइन टी का इंटीग्रेशन तो हमें पता है, साइन टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स का होता है माइनस कोस एक्स। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन इक्वल टू माइनस साइन टी का क्या हो जाएगा, माइनस का कोस टी हो जाएगा plus c, minus minus plus हो जाएगा, तो इंटीग्रेशन ऑफ क्या बन गया, प्लस का कोस टी, टी आ जाएगा यहाँ पर। टी की जगह मैं वापस वैल्यू डाल देता हूँ, टी की जगह क्या है, कोस एक्स, तो इस टी की जगह वापस आ जाएगा क्या, कोस एक्स आ जाएगा प्लस सी। ये हो गया इसका इंटीग्रेशन, ठीक है। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। यहाँ पर हमें इसको इंटीग्रेट करना है sine A x plus B multiply by cos A x plus B. तो ऐसे क्वेश्चन में हम जनरली करते हैं, यहाँ पर एक चीज़ एक चीज़ और आपको सीखने को मिलेगी कि जो एक्स का कोएफिशिएंट होता है ना ए, वो जैसे डिफरेंशिएशन में मल्टीप्लाई में आया करता था, इंटीग्रेशन में वो जो ए है एक्स का जो कोएफिशिएंट है वो डिवाइड में आया आता है। तो इससे आपको एक सीख मिलेगी, वो याद रखना। कई बार हम फटाफट फटाफट कोई बड़े बड़े क्वेश्चन सोल्व करते हैं ना, तो एक्स का जो कोएफिशिएंट होता है वो इंटीग्रेशन करते टाइम डिवाइड में लेके चलते हैं, डिफरेंशिएशन में वो चीज़ मल्टीप्लाई में आया करती है, ठीक है। आपको कई बार बोला जाता है, तो ये चीज़ याद रखना। और इस क्वेश्चन को करने के भी दो तीन तरीके हैं कि आप ए एक्स प्लस बी को टी मान लो तो फिर बन जाएगा sine t into cos t. फिर देखो कोस का डिफरेंशिएशन साइन होता है, मतलब माइनस साइन होता है, लेकिन मेन तो साइन ही होता है ना, और साइन का डिफरेंशिएशन कोस होता है, तो आप किसी को भी टी मान लो, एक ये तरीका है, उससे बन जाएगा। मेरा प्लान ये है कि यार ये है तो देखो इन दोनों का एंगल तो सेम ही है, जैसे अगर मैं इसको थीटा मानूँ तो ये भी थीटा है, तो ये साइन थीटा है, ये कोस थीटा है। तो ऐसा साइन थीटा कोस थीटा ऐसा आपको कुछ फॉर्मूला याद आ रहा है, कुछ ऐसा कुछ formula sine theta cos theta, अगर इसको हम टू दे दें तो टू साइन थीटा क्या कोस थीटा क्या होता है, ये होता है साइन टू थीटा का फॉर्मूला। दो दो ट्रिगोनोमेट्रिक फंक्शन को एक ही फंक्शन से निपटा देंगे हम, है ना, ऐसा कुछ लगाते हैं देखो। तो उसके लिए यहाँ पे टू मल्टीप्लाई में होना ज़रूरी है, तो नहीं है तो हम मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे, multiply by two divide by two, तो क्या हो जाएगा आई बराबर, इस क्वेश्चन को करने का यही एकमात्र तरीका नहीं है, और भी तरीके हैं ना, आप किसी को टी मान, अभी से टी मान सकते हो किसी को, मैं थोड़ी देर बाद में टी मान लूँगा। तो ये जो टू है और ये एक्सप्रेशन है, ये बना लेगा अपना two sine theta cos theta, बोले तो साइन टू थीटा का फॉर्मूला, थीटा का कौन है यहाँ पे ए एक्स प्लस बी, तो ऐसा बन जाएगा sine two theta, two theta, theta की जगह क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा ए एक्स प्लस बी, ठीक है। और जो ऊपर वाला टू तो इधर काम आ गया, जो नीचे वाला टू है ना वो मैं बाहर रख लेता हूँ इंटीग्रेशन के बाहर, और ये सारा सिमट कर ये बन ही गया डॉट डी एक्स, यहाँ पे डॉट डी एक्स आ ही जाएगा। तो अब यार यहाँ पर किसी को टी मान लेते हैं, जैसे साइन के अंदर क्या है कि twice of A x plus B है, तो मैं इस पूरे को ही, है ना, साइन के अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ है इस पूरे को ही मैं टी मान लेता हूँ। तो let twice of A x plus B बराबर टी। वैसे इसका डिफरेंशिएशन मौजूद है नहीं और होगा भी नहीं, ऐसे आसान क्वेश्चन में नहीं होता। क्यों नहीं होता अभी डिफरेंशिएशन से पता चल जाएगा।
टू तो कांस्टेंट है तो ये टू आ जाएगा मल्टीप्लाई में। ए एक्स का डिफरेंशिएशन क्या बन जाएगा, ए का ए आ जाएगा और एक्स का क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। बी का डिफरेंशिएशन तो जीरो हो जाएगा, तो छोड़ो उसको, बराबर क्या है डी टी। हमें यहाँ पे डी एक्स, देखो यहाँ पे डी एक्स है, यहाँ पे टू ए डी एक्स आया, आप यहाँ से ना ओनली डी एक्स की वैल्यू निकाल लो, तो ओनली डी एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, ये नीचे चला जाएगा d t by two a, ठीक है। यहाँ पे चूंकि ये जो टू ए ये कॉन्स्टेंट है तो लीनियर को हम लीनियर ही मान रहे हैं ना, ए एक्स, एक्स की पावर वन है, इधर भी टी की पावर वन, लीनियर को लीनियर ही मान रहे हैं, तो ऐसे में कोई लफड़ा होता ही नहीं है। यहाँ पे पहले से डिफरेंशिएशन प्रेजेंट हो ये ज़रूरी नहीं है। तो अब हम सारा सब्सटीट्यूशन लगा देते हैं। देखो I equal to one by two, one by two, यहाँ पे जो डी एक्स है, डी एक्स की जगह क्या आ जाएगा, डी एक्स की जगह ये आ जाएगा d t by two a. तो जो बाई टू ए है ना, इसको तो मैं निकाल लेता हूँ बाहर वन बाई टू ए, ठीक है। और जो डी एक्स की जगह d t by two है तो जो डी टी है ना उसको रहने देता हूँ मैं अंदर, D T, sorry D T है यहाँ पर। Integration sine two a x plus b, two a x plus b को हमने टी मान लिया था तो ये बच जाएगा साइन टी हो जाएगा, साइन टी, समझ गए। Sine two a x plus b की जगह साइन टी और डी एक्स की जगह d t by two a, तो डी टी अंदर और वन बाई टू ए बाहर। तो I equal to ये कितना हो गया बाहर, वन बाई फोर ए हो गया। साइन टी का यार इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन टी का होता है माइनस का कोस टी प्लस सी हम यहाँ पे लगाते ही हैं, तो माइनस अब बाहर निकाल लो कोस टी है ना, टी की जगह वापस आप वैल्यू डाल दो, तो आई बराबर क्या हो जाएगा minus one by four a cos t, t की जगह आ जाएगा। यहाँ पे साइन के अंदर बहुत कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन था ना, मैंने पूरा ही पूरे को ही क्या बोल दिया, टी बोल दिया, उससे ना बहुत सिंपल सा एक्सप्रेशन यहाँ पे बचता है साइन टी प्यारा सा, तो टी की जगह वापस आ जाएगा twice of a x plus b plus c, तो प्लस सी आ गया, ठीक है। तो I hope आप ये जो छोटे छोटे क्वेश्चन है ना ए एक्स प्लस बी वाले, इनको आप कर सकते हो। यहाँ पे ये सीखने को मिला कि जो एक्स का कोएफिशिएंट है ए, वो यहाँ पे डिवाइड में इंटीग्रेशन करते वक्त आता है। डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन होता तो ये एक्स का जो कोएफिशिएंट है ए वो मल्टीप्लाई में देखने को मिलता। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स ये है, I equal to integration of under root a x plus b. देखो फिर से a x a x plus b वाला क्वेश्चन आ गया, एक्स का कुछ ना कुछ कोएफिशिएंट प्लस कोई कांस्टेंट ऐसा मिलने की बात है। तो फिर से इसमें क्या होगा कि एक्स का जो कोएफिशिएंट है ना ए, वो कहीं ना कहीं हमें डिवाइड में देखने को मिलेगा क्योंकि हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं। तो देखो क्या करें, अंडर रूट के अंदर है ए एक्स प्लस बी, अगर अंडर रूट के अंदर सिंपल सा ये ऐसा होता, अंडर रूट के अंदर एक्स होता तो आप इसका इंटीग्रेशन आसानी से कर देते, फॉर्मूला लगा के कर देते, अंडर रूट को वन बाई टू मान लेते और ये एक्स हो जाता, उसको कर देते ना इंटीग्रेट एक्स की पावर एन के तरीके से। तो अभी भी हम क्या करेंगे, अंदर वाले को आसान बना लेंगे। हम a x plus b linear है तो लीनियर को तो टी मानने में तो कोई दिक्कत ही नहीं होती, तो ए एक्स प्लस बी को टी मान लो, तो क्या हो जाएगा, लेट सब्सटीट्यूशन लगा रहा हूँ मैं, ए एक्स प्लस बी बराबर टी, अब डी एक्स को हटाने का जुगाड़ भी कर, कर लेना चाहिए, तो ए का हो जाएगा डिफरेंशिएशन, एक ए तो मल्टीप्लाई में, एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स, बी का जीरो हो जाएगा और टी का क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा। टी वेरिएबल है, ए और बी कांस्टेंट है। तो डी एक्स को हटाने का जुगाड़ क्या हो जाएगा, डी एक्स बराबर ए, ए उधर चला जाएगा, one by A into D T. ठीक है, ये सारी चीज़ें सब्सटीट्यूट कर दो इधर की तरफ। तो क्वेश्चन क्या हो जाएगा, आई बराबर integration of under root A x plus B, उसकी जगह टी आ जाएगा तो अंडर रूट ऑफ टी। अच्छा, कई बार है ना, एक और स्मार्ट तरीका ये है, कई बार हम ये जो अंडर रूट है ना, अंडर रूट को हटाने के लिए, जैसे ए एक्स प्लस बी को एक इनोवेटिव तरीका है, ए एक्स प्लस बी को हम टी ना बोल के टी स्क्वायर बोल दे तो कितना बढ़िया हो जाएगा, आएगा ना मज़ा। ए एक्स प्लस बी को क्या बोलते हैं, टी स्क्वायर बोलते हैं। तो समझ रहे हो, यहाँ पर जब हम सब्सटीट्यूट करेंगे तो इसकी तरह अंडर रूट टी नहीं होगा, फिर वो क्या होगा, under root of T square होगा, तो वो कट के टी बच जाएगा। तो ये भी एक अच्छा तरीका है, कर, कई बार कर देते हैं। खैर हम तो अंडर रूट टी का भी कर लेंगे तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होगी। तो अच्छा, डी एक्स की जगह क्या आ जाएगा, डी एक्स की जगह ये आ जाएगा one by A D T, one by A D T. One by A तो कॉन्स्टेंट, इसको मैं बाहर निकालूंगा तो ऐसा बन जाएगा one by A integration of under root T into D T. मैंने बोला था कि आप अंडर रूट टी का इंटीग्रेशन डायरेक्ट याद रखो, अगर याद अब, अब याद कर लेना, वैसे याद रहेगा तो हम यहाँ पे फटाफट लगा देंगे। यहाँ पे सब्सटीट्यूशन इंपॉर्टेंट है, अंडर रूट टी का आप कैसे कर रहे हो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। तो वन बाई ए ऐसे करेंगे, देखो टी की power one by two dot D T. अब एक्स की पावर एन का इंटीग्रेशन क्या होता है, रफ को इस्तेमाल करो, याद करो, एक्स की पावर एन का होता है एक्स की पावर एन प्लस वन, एक बढ़ा देते हैं पावर, और नीचे भी एन प्लस वन, वो बढ़ी हुई पावर ही नीचे डिनोमिनेटर में लिख देते हैं। तो ऐसा बन जाएगा I equal to one by A T की power one by two plus one, तो हो जाएगा टी की power three by two divide by वो थ्री बाई टू नीचे भी आ जाता है प्लस सी। तो अब आप जो टी है ना टी, उसकी जगह वापस वैल्यू डाल दो, क्या ए एक्स प्लस बी यहाँ पे रख दो इस जगह पे, तो फाइनल आंसर ये आ गया वन बाई ए। ये जो थ्री बाई टू है ना, ये नीचे की तरफ हो तो ऊपर क्या हो जाएगा, टू ऊपर चला जाएगा, two by three A, T की जगह ये ए एक्स प्लस बी की power three by two plus constant, ऐसा हो गया। ठीक है, तो I hope अभी तक के क्वेश्चन आपको समझ में आए हैं। अभी तक अपना पहला दूसरा गियर चल रहा था, अब थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं। देखो दोस्तों, ये है क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें बोला आई बराबर ये, मतलब इसको इंटीग्रेट करना हमें एक्स अंडर रूट के अंदर एक्स प्लस टू। तो एक मैं टिप आपको बीच में अभी दे देता हूँ, यहाँ पर जो भी क्वेश्चंस अंडर रूट वाले हैं, ठीक है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है, और कोशिश ये करूँगा कि जिस भी एक्सप्रेशन की पावर अजीब सी हो, अजीब सी मतलब जैसे अंडर रूट है, अंडर रूट है, अंडर रूट है, यहाँ पर भी अंडर रूट है, यहाँ पर भी अंडर रूट है, इधर भी अंडर रूट है, इधर ये इसकी पावर वन बाई थ्री है, तो अंडर रूट नहीं है, ये क्यूब रूट है, है ना। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं उस अजीब से पावर के अंदर जो एक्सप्रेशन है ना, पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को टी बोल दूंगा, पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को, ठीक है। तो ये एक टाइप की टिप है, हम कई क्वेश्चंस में, आसान क्वेश्चन में ये चीज़ लगा देते हैं, फटाफट से अपना आंसर आ जाता है। तो अब आने वाले बहुत सारे क्वेश्चन आएंगे ऐसे अभी आगे, तो सभी में मैं कोशिश ये करूँगा कि अंडर रूट के अंदर जो कुछ भी लिखा है ना उसको टी बोल दूंगा, एक सिंपल सा छोटा सा प्यारा सा टी बोल दूंगा। कई बार जैसे अंडर रूट है तो हम उसको टी स्क्वायर बोल देंगे, अगर क्यूब रूट है तो टी का क्यूब बोल दूंगा, लेकिन उस झंझट में भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप तो बस अंडर रूट के अंदर जो कुछ भी चीज़ लिखी हुई है उसको आप टी बोल दो छोटा सा। तो यहाँ पर लगाएंगे सब्सटीट्यूशन, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे अंदर, अंदर की तरफ क्या अंडर रूट के अंदर एक्स प्लस टू है, तो एक्स प्लस टू को क्या बोल दूंगा मैं, टी बोल दूंगा, ताकि अंडर रूट के अंदर फिर सिंपल सा टी आ जाए। तो डिफ्रेंशिएट करके भी डी एक्स को हटाने की भी तैयारी कर लेते हैं। तो डी एक्स, एक्स का क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, डिफ्रेंशिएट टू का जीरो और टी का डी टी हो जाएगा। देखो दोस्तों अब यहाँ पे सब्सटीट्यूशन लगा देते हैं, तो आई बराबर क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ अंडर रूट वाला तो सिमट जाएगा, डी एक्स का काम भी हो जाएगा, यार इस बाहर वाले एक्स का क्या करें। तो जब हमने एक्स प्लस टू को टी माना है तो सोचो अगर मैं एक्स प्लस टू को टी मानूंगा तो एक्स को क्या मान रहा हूँ एक तरीके से, एक्स प्लस टू बराबर टी है, टू उधर चला जाएगा, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टी माइनस टू हो जाएगा। तो इस एक्स की जगह आप रख दो टी माइनस टू, तो टी माइनस टू हो गया बाहर की तरफ, और यहाँ पे क्या अंडर रूट है, तो ये हो जाएगा under root x plus two की जगह टी आ जाएगा। सारी चीज़ें जो एक्स में थी, पूरा क्वेश्चन ही एक्स में था, अब वो पूरा क्वेश्चन टी में कन्वर्ट हो रहा है, और डी एक्स की जगह क्या आ जाएगा, डी टी आ जाएगा, डॉट डी टी। समझ रहे हो, हम टुकड़े टुकड़े कर लिए हमने, ये एक्स की जगह ये आ गया, एक्स प्लस टू की जगह ये टी आ गया, डी एक्स की जगह डी टी आ गया, सारी काया पलट होगी इसकी। इसको अब इंटीग्रेट करें तो पहले इसको थोड़ा अंदर अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हैं। ऐसे क्वेश्चन हम पहले एक्सरसाइज में कर चुके हैं। ये देखो ये टी की पावर वन है और ये अंडर रूट टी है, अंडर रूट टी मतलब टी की पावर वन बाई टू, तो टी की पावर वन बाई टू जब टी की पावर वन से मल्टीप्लाई होगा तो टी की पावर थ्री बाई टू बन जाएगा, माइनस टू, यहाँ पे अंडर रूट टी जब टू से मल्टीप्लाई होगा तो टू अंडर रूट टी आ जाएगा, तो उसको मैं टी की पावर वन बाई टू लिख लेता हूँ, ठीक है। मतलब अंडर रूट टी को मैंने अंदर भेज दिया, डॉट डी टी। इसको इंटीग्रेट कर लेंगे, इसको भी मैं एक्स की पावर एन के तरीके से कर लूँगा और इसको भी एक्स की पावर एन के तरीके से कर लूँगा। तो ऐसा हो जाएगा I equal to T की power three by two, x की पावर एन में क्या होता है, एन प्लस वन हो जाता है, एक पावर एक, इसमें एक जोड़ दो तो टी की power three by two plus one, five by two divide by five by two minus two, T की पावर वन बाई टू का क्या बन जाएगा, टी की power three by two divide by three by two, है ना, एक जोड़ दिया हमने इंटीग्रेशन से, प्लस सी। टी की वैल्यू वापस डाल दो, टी की वैल्यू क्या है एक्स प्लस टू, यहाँ पे रख देंगे, और जो फाइव बाई टू है ना ये नीचे की तरफ है तो ऊपर उल्टा हो जाएगा, टू बाई फाइव हो जाएगा। तो फाइनल आंसर ये हो गया आई बराबर टू बाई फाइव, टी की जगह ये एक्स प्लस टू की power five by two minus ये दो ऊपर चला जाएगा, दो दूनी चार हो जाएगा, चार बटा तीन एक्स प्लस टू की power three by two plus c. ठीक है, अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखो दोस्तों ये है question number eight, integration of क्या करना है, एक्स अंडर रूट मल्टीप्लाई में है under root one plus two x square dot d x. तो देखो फिर से अंडर रूट का क्वेश्चन है और बाहर एक्स है, तो अगर मैं अंदर वाले को टी मानूंगा तो एक्स स्क्वायर का एक और हिंट, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, है ना, यहाँ पे कांस्टेंट की टेंशन मत लिया करो आप, ये वन की ये टू मल्टीप्लाई में है इसकी टेंशन मत लो। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होता है, इसका होता है टू एक्स। तो ये जो टू एक्स है ना ये डी एक्स के साथ में है, देखो ये एक्स डी एक्स, यहाँ पे टू नहीं है, ये ये वाला टू नहीं है, तो इसकी टेंशन मत लेना, कॉन्स्टेंट्स की टेंशन आपको कभी लेनी ही नहीं है। यहाँ पर बस वेरिएबल सेट होना चाहिए। एक्स स्क्वायर के डिफरेंशिएशन से ये क्वाड्रेटिक है, क्वाड्रेटिक का जब हम डिफरेंशिएट करते हैं ना तो हमें लीनियर मिल जाता है टू एक्स। तो यहाँ पे एक्स है ना किसके साथ में, डी एक्स के साथ में, तो वो जो टू है वो तो एडजस्ट हो जाएगा, डिवाइड बाई वो कुछ लगा लेंगे हम उसको तो एडजस्ट कर लेंगे। तो अब यहाँ पे अंडर रूट के अंदर जो भी है उसको टी बोल देंगे। तो यही अपना प्रचलन चला आ रहा है, आगे तक भी चलेगा थोड़ा। तो let one plus two x square बराबर टी, अंडर रूट के अंदर वाले को टी बोल दिया। डी एक्स का जुगाड़ करेंगे तो इसको मैं डिफरेंशिएट कर देता हूँ, वन का हो जाएगा zero, two x square, x square का जो टू है ना वो आगे आ जाएगा, ऐसा बन जाएगा फोर एक्स, और एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स हो जाएगा, टी का क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा। देखो एक्स और डी एक्स ये तो साथ साथ है, इनको तो रखो, यहाँ पे फोर नहीं है ना तो फोर को उधर भेज दो, तो एक्स डी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी डी टी बटे चार। सब्सटीट्यूट कर दो, जहाँ पे आपको one plus two x square दिख रहा है वहाँ पे टी डाल दो, मतलब अंडर रूट के अंदर, और जहाँ पे एक्स डी एक्स दिख रहा है वहाँ पे डी टी बाई फोर डाल दो। तो आंसर क्या हो जाएगा, integration of x d x, इसकी जगह तो आ जाएगा डी टी बाई फोर, यहाँ पे डी टी बाई फोर, और जो under root one plus two x square है उसकी जगह टी, तो मतलब अंडर रूट ऑफ टी आ जाएगा, under root of t dot ये आ गया। तो I इक्वल टू क्या हो गया, ये वन बाई फोर को तो निकाल लो बाहर, अंडर रूट डी टी है, याद हो गया कि इसका इंटीग्रेशन क्या होता है अंडर रूट ऑफ डी टी का, टू बाई थ्री टी की पावर थ्री बाई टू। नहीं याद हुआ तो आप टी की पावर वन बाई टू लिख लो डॉट डी टी। तो आई बराबर एक बटा चार टी की पावर वन बाई टू है तो उसमें एक जुड़ जाएगा, टी की पावर थ्री बाई टू हो जाएगा, और वही थ्री बाई टू नीचे की तरफ प्लस सी। तो अब चीज़ों को सीधा कर लो, आई इक्वल टू क्या आ जाएगा वन बाई फोर, लेकिन ये टू इस फोर को काटेगा, ये टू ऊपर जाएगा ना तो इसको काट देगा, नीचे यहाँ पे दो बचेगा, दो और तीन मल्टीप्लाई में तो वन बाई सिक्स हो जाएगा। टी की power three by two, t की जगह क्या है ये एक्सप्रेशन है, तो one plus two x square की पावर थ्री बाई टू, अब ठीक है प्लस सी हो गया। तो I hope यहाँ तक आपको समझ में आया है। अब हम देखते हैं अगला क्वेश्चन।
देखो दोस्तों, ये है question number nine, integration of four x plus two, फिर यहाँ पे under root x square plus x plus one dot d x. तो अंडर रूट के अंदर वाली चीज़ को मैं टी मानूंगा, लेकिन पहले ने यार यहाँ पर है ना टू कॉमन आने के लिए कह रहा बार बार कि टू कॉमन ले लो ले लो, तो ले लेते हैं। आई बराबर क्या हो जाएगा, टू यहाँ से कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा अंदर, जो वेरिएबल है ना वो इस इंटीग्रेशन के साइन के अंदर ही रहना चाहिए, बाहर नहीं निकलना चाहिए। तो यहाँ पे बच जाएगा टू एक्स प्लस वन और अंडर रूट के अंदर क्या है x square plus x plus one dot d x. अब हम अंडर रूट के अंदर वाली चीज़ को टी मान लेंगे इसको, तो let x square plus x plus one बराबर टी। देखो इसकी टेंशन मत लेना कि इसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होता है। क्वेश्चन सेट होगा ही होगा यार, क्वेश्चन सोल्व करने के लिए दिया, दिया जाता है, उलझाने के लिए नहीं दिया जाता। एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा टू एक्स और एक्स का क्या हो जाएगा वन। जब आप एक्स स्क्वायर का करोगे तो two x into d x आएगा, एक्स का करोगे तो डी एक्स आएगा, वो डी एक्स मैंने कॉमन ले लिया, बराबर टी का क्या हो जाएगा डी टी। तो यहाँ पे देख रहे हो two x plus one into d x, two x plus one into d x, ये दोनों तो चले जाएंगे डी टी के अंदर और इस एक्सप्रेशन का अंडर रूट टी बन जाएगा। तो यहाँ पे मैं <clears throat> सब्सटीट्यूशन लगा देता हूँ, आई इक्वल टू टू की जगह टू, और ये देखो कैसे कन्वर्ट हुआ, two x plus one into d x वो तो चला गया दोनों डी टी के अंदर, तो यहाँ पे डी टी आ जाएगा। Under root of x square plus x plus one उसको हमने टी माना है तो क्या आ जाएगा अंडर रूट ऑफ टी आ जाएगा। क्या अब याद हो गया आपको अंडर रूट टी का इंटीग्रेशन क्या होता है? तो अब तो लगा दो यार डायरेक्ट। अंडर रूट टी का क्या होता है, ये टू तो मैंने लिख लिया अलग, इसका होता है टू बाई थ्री और टी की पावर थ्री बाई टू, होता है कि नहीं होता, प्लस सी। इतनी बार कर लिया, इस बार मैं डायरेक्ट लगा रहा हूँ। तो आई बराबर दो दूनी कितना हो गया चार बटे तीन, टी की जगह क्या आ जाएगा, टी की जगह वापस वो आ जाएगा आ, ये x square plus x plus one, x square plus x plus one की पावर थ्री बाई टू, ठीक है, प्लस सी। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर टेन। यहाँ पर ये दे रखा था one upon x minus under root x, उसको मैंने इंटीग्रेशन के ढांचे में डाल दिया। अब यार ये थोड़ा सा अजीब सा आ गया, यहाँ पे अंडर रूट एक्स तो है, अब मैं बोलता था कि एक्स के अंदर अंडर रूट के अंदर वाले को टी बोल दो, लेकिन ये अंडर रूट ऐसे ऊपर की तरफ नहीं है, ये अंडर रूट कहीं पे अंदर की तरफ फंसा हुआ है। तो ऐसे में क्या करें, आपको थोड़ी दिमाग की कसरत करनी पड़ेगी, और दिमाग की कसरत हमेशा रफ में क्या करो जब मैथमेटिक्स सोल्व करो तब। तो यार क्या करें, देखो इस बार अंडर रूट के एक्स वाले को अंदर वाले को टी बोलने से कोई मतलब होगा नहीं, एक्स बराबर टी, इससे तो कोई मतलब ही नहीं निकलेगा, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ पे टी आ जाएगा। तो क्वेश्चन वो टी में भी ऐसा ही दिखेगा हमें। एक काम करते हैं यार, अंडर रूट एक्स का है तो सही, एक काम अगर मैं करूँ, अगर मैं ये बताओ अंडर रूट एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है, अंडर रूट एक्स का होता है one upon two under root x. तो अंडर रूट एक्स के डिफरेंशिएशन में अंडर रूट एक्स नीचे आ जा, नीचे चला जाता है, है ना। ये टू, इस टू की टेंशन मतलब आप इसको तो, ये तो कांस्टेंट है, ये तो कहीं भी एडजस्ट कर देंगे। लेकिन मेन बात ये है कि वन अंडर रूट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है, ये डिफरेंशिएशन की बात कर रहा हूँ मैं, इंटीग्रेशन तो देखेंगे बाद में। अंडर रूट एक्स का जो डिफरेंशिएशन होता है ना, वो नीचे की तरफ अंडर रूट एक्स चला जाता है। तो <clears throat> यहाँ पे dx के साथ में नीचे की तरफ अंडर रूट एक्स तो है नहीं, जो अंडर रूट एक्स है वो तो यहाँ पे ऐसे गुत्थम गुत्था है, है ना, दोनों आपस में साथ साथ में। तो एक काम करता हूँ यार, ये x है, x मतलब क्या होता है, ये जो x है ना, x मतलब क्या होता है, x मतलब होता है under root x into under root x, और ये तो अंडर रूट एक्स है ही, तो इसके अंदर दो अंडर रूट एक्स है और इस ये एक अंडर रूट एक्स, इन दोनों में ना मैं अंडर रूट एक्स कॉमन ले लेता हूँ। कॉमन लेने से क्या होगा, जो बाहर अंडर रूट एक्स निकलेगा ना वो डी एक्स के बगल में जाके खड़ा हो जाएगा, तो फिर वहाँ से हमें वो डिफरेंशिएशन वाला हिंट मिल जाएगा कि किसको टी माने, उसका हिंट मिल जाएगा। तो क्या करें, इसमें से अंडर रूट एक्स कॉमन ले लेता हूँ, तो ऐसा हो जाएगा आई बराबर इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन, इसमें से मैं अंडर रूट एक्स कॉमन ले रहा हूँ, थोड़ा इधर इधर लिख देता हूँ, और ऊपर की तरफ डी एक्स तो है ही, उसको नहीं छेड़ रहा मैं। इसमें से अंडर रूट एक्स कॉमन लूँगा तो एक्स की जगह यहाँ पे अंडर रूट एक्स कॉमन ले लूँगा एक्स में से, तो क्या बचेगा, एक अंडर रूट एक्स कॉमन लिया, अभी भी एक तो बच ही गया, एक अंडर रूट एक्स, और अंडर रूट एक्स में से पूरा ही कॉमन उठा लिया तो माइनस का वन बच जाएगा। ऐसा हुआ। अब देखो, अब ये कंसेप्ट लग जाएगा कि अंडर रूट एक्स का डिफरेंशिएशन होता है one upon two under root x, ठीक है। तो वन अपॉन अंडर रूट एक्स, ये पैटर्न मिल रहा है ना भाई, वन अपॉन अंडर रूट एक्स कहाँ पे मिल रहा है, देखो ये रहा वन अपॉन अंडर रूट एक्स, ये डी एक्स के साथ में पड़ा हुआ है। तो अब हम स्मार्टली ये जो एक्सप्रेशन है अंदर under root x minus one, इस पूरे को ही टी बोल देंगे। अंडर रूट एक्स माइनस वन को अगर मैं टी मानूंगा लेट, तो देखो इसका फ़ायदा क्या होगा, थोड़ा हमें फ्यूचर में थोड़ा पास्ट में से जाके सोचना पड़ता है। तो अंडर रूट एक्स का डिफरेंशिएशन तो क्या हो जाएगा, one upon two under root x, और एक्स का क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, माइनस वन का जीरो हो जाएगा, टी का डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पर जो पैटर्न हमें मिल रहा है अंडर रूट एक्स के, सॉरी डी एक्स के नीचे अंडर रूट एक्स, देखो यहाँ पर भी मिल रहा है, है ना, डी एक्स के साथ में होना चाहिए वन बाई रूट एक्स, वो है, डी एक्स के नीचे क्या है, रूट एक्स है, तो इसको तो मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ, डी एक्स बटा रूट एक्स, इस टू को उधर भेज दूंगा, टू इंटू डी टी बन जाएगा। ये सारी चीज़ें सब्सटीट्यूट करते देखो क्या बनेगा, ऐसा मिलेगा हमें आई इक्वल टू, ये यहाँ से मॉडिफाई करते हैं ना, यहाँ से करते हैं अंडर रूट एक्स कॉमन लेने के बाद, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स बटा अंडर रूट एक्स, डी एक्स बटा अंडर रूट एक्स तो हो जाएगा two d t, two d t आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई वन अपॉन, तो वन अपॉन, यहाँ पर under root x minus one, under root x minus one को हमने टी मान ही लिया था, कॉम्प्लिकेटेड से एक्सप्रेशन को हमने टी मान लिया था सिंपल सा, तो देखो कितना आसान हो गया, चीज़ें ना एडजस्ट होने लग गई। तो इस बार हमें ऐसा हिंट मिला यार, डी एक्स यहाँ पे अंडर रूट एक्स भी है, अंदर वाले को टी तो मानेंगे नहीं, तो क्या मानेंगे फिर, थोड़ा अंडर रूट एक्स कॉमन लिया, क्योंकि ये भी एक्स में है ये भी एक्स में, तो कॉमन लिया जा सकता है, छोटा यही है तो यही मैंने कॉमन ले लिया। फिर उससे हिंट मिल गया कि यार ये तो है कॉम्प्लिकेटेड, इस कॉम्प्लिकेटेड को टी मान लूँगा तो इसका जो डिफरेंशिएशन होगा वो डी एक्स के साथ में तैयार है ही। तो ऐसे हमें इंट्यूशन होते हैं, पता चलने लग जाता है। ये जो टू है इसको तो निकालो बाहर, क्या बचा one by t d t. One by t का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग होता है, लॉग टी। तो ऐसा हो जाएगा आई बराबर टू लॉग ऑफ टी का मॉडुलस प्लस सी, मतलब मॉडुलस हम बाई डिफॉल्ट लगा ही देते हैं। तो आई बराबर क्या आ जाएगा two log of modulus, modulus t, t की जगह क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा under root x minus one plus c. ठीक है, तो आई होप ये आपको क्लियर हुआ। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन नंबर इलेवन ये है, I equal to integration of x upon under root x plus four dot d x. तो इस बार तो देखो अंडर रूट के अंदर कॉम्प्लिकेटेड है, मतलब एक्स प्लस फोर थोड़ा ज़्यादा ही है ना, उसके बजाय तो ज़्यादा ही है। तो इसको हम क्या बोल देंगे, टी बोल देंगे। एक्स प्लस चार को क्या बोल दो, टी बोल दो। तो let x plus four equal to t, तो क्या बन जाएगा, एक्स का तो क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, फोर का जीरो हो जाएगा, टी का क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा। इससे क्या फ़ायदा, इस बार इसी को टी बोलने से क्या फ़ायदा हो जाएगा, देखो करते हैं। पिछले वाले में तो क्या था कि ये आजू बाजू में थे, अगल बगल में थे, है ना, एकदम लेवल पर थे ये दोनों, तो इसलिए इसको टी मानूँ तो उससे कोई फ़ायदा होगा नहीं डी एक्स के साथ में। यहाँ तो ये अकेला है, अकेला अंडर रूट एक्स है, और ये डिवाइड में है, मल्टीप्लाई डिवाइड में हो तो ज़्यादा फ़ायदा होता है। तो एक्स प्लस फोर को मैंने टी बोल दिया। देखो ऊपर वाला एक्स भी हमें हटाना पड़ेगा, तो जब एक्स प्लस फोर को टी बोल रहे हैं इसका मतलब क्या है, ये चार उधर चला गया तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा, टी माइनस फोर हो जाएगा। तो ये भी हम लगा देंगे बीच में कहीं पे। देखो I equal to integration of x की जगह, एक्स की जगह क्या आ जाएगा, टी माइनस चार divide by under root of, under root of, under root के अंदर है एक्स प्लस चार, एक्स प्लस चार की जगह टी है तो टी आ जाएगा, मल्टीप्लाई बाई डी एक्स की जगह क्या आ जाएगा, डी टी आ जाएगा, डी टी आएगा, सब कुछ टी में कन्वर्ट हो गया। अब सोल्व कर लेते हैं, ये जो अंडर रूट टी है ना वो इसमें भी डिवाइड कर दूंगा और इसमें भी डिवाइड कर दूंगा। अंडर रूट टी मतलब टी की पावर वन बाई टू, वो इस टी की पावर वन में भी डिवाइड हो जाएगा, तो ऐसा बन जाएगा टी की पावर वन डिवाइड बाई टी की पावर वन बाई टू, तो टी की पावर वन बाई टू ही बच जाएगा ना, एक माइनस एक बटा दो पावर माइनस हो जाएगी, तो कुल मिला के अंडर रूट टी बचेगा माइनस, ये अंडर रूट टी चार के डिवाइड में आएगा तो फोर इंटू यहाँ पे आ जाएगा टी की power minus one by two, ठीक है, डॉट डी टी। अब मैं एक्स की पावर एन के तरीके से इंटीग्रेट कर देता हूँ, तो आई बराबर क्या आ जाएगा, इसकी पावर एक बढ़ा देंगे, है ना, एक्स की power n plus one divide by n plus one, तो टी की पावर वन बाई टू का क्या बन जाएगा, यार ये तो वही एन टू टी है अपना, तो इसका बन जाएगा अपना टी की power three by two divide by three by two.
माइनस का माइनस चार, इसकी पावर में प्लस एक करूँगा तो माइनस एक बटा दो प्लस एक, टी की पावर एक बटा दो बचेगा, और डिवाइड में क्या बचेगा एक बटा दो प्लस सी। इन चीज़ों को थोड़ा एलसीएम एलसीएम लेके थोड़ा आसान बनाने की कोशिश करते हैं। देखो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर, आई बराबर ये तो ऊपर आ जाएगा, ऐसा बन जाएगा टू बाई थ्री, टी की पावर थ्री बाई टू है, टी की वैल्यू डाल देता हूँ, टी की वैल्यू क्या है एक्स प्लस चार, तो एक्स प्लस चार की power three by two minus, तो ये माइनस, ये वन बाई टू ऊपर चला जाएगा तो टू ऊपर जाएगा ना सबसे, तो दो ये आठ बना लेगा आठ, और यहाँ पे टी की power one by two, T की जगह एक्स प्लस चार, तो एक्स प्लस चार की power one by two plus C. यहाँ पे कुछ और आसानी के लिए क्या किया जा सकता है, यहाँ पे एक्स प्लस चार की पावर वन बाई टू, यहाँ पर भी एक्स की पावर थ्री बाई टू है, तो कम पावर क्या है, ये कम पावर है ना, ये मैं कॉमन ले लेता हूँ, है ना, ये कम पावर मैं कॉमन ले लेता हूँ, तो कुछ देखो ऐसा बनेगा, I equal to x plus four की पावर वन बाई टू तो ले लिया मैंने कॉमन, सॉरी वन बाई टू, तो यहाँ पर क्या बचेगा two by three, x plus चार की पावर वन बाई टू कॉमन ले लिया तो यहाँ पर एक बच जाएगा, एक्स प्लस चार की पावर एक बच जाएगा, तो माइनस फिर है माइनस आठ ये बच जाएगा, ठीक है, और कुछ तो यहाँ पर बच नहीं रहा होगा, हाँ ये हमने उठा ही लिया, ठीक है, प्लस सी हो गया। तो आई इक्वल टू क्या हो गया, एक्स प्लस फोर की पावर वन बाई टू, तो ये हो गया under root of x plus चार मल्टीप्लाई में। अब देखो क्या है, इधर एलसीएम ले लेता हूँ तो तीन उधर चला जाएगा और यहाँ पर इसको खोल देता हूँ तो क्या बन जाएगा ये टू एक्स प्लस ये कितना हो गया दो जो कि आठ हो गया, माइनस ये तीन उधर जाएगा तो आठ दिया चौबीस हो गया, डिवाइड बाई कितना है थ्री है, प्लस सी। तो देखो आई इक्वल टू यहाँ पर क्या बचेगा under root of x plus चार, ये हुआ टू एक्स, और आठ माइनस चौबीस कितना हो जाएगा माइनस का सोलह divide by three plus C. ऊपर से ना ऊपर से दो कॉमन ले लो और नीचे तीन, तो दो बटा तीन को आगे आगे लिख दो, आई बराबर दो बटा तीन अंडर रूट एक्स प्लस चार मल्टीप्लाई बाई दो भी कॉमन ले लिया ऊपर से, नीचे से तीन हटा दिया तो ऊपर से दो कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा टू एक्स माइनस सोलह का बचेगा एक्स माइनस एट, आधा आधा हो जाएगा प्लस सी। तो ये हो गया अपना क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्तों ये है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है आपके लिए, लेकिन जब आप एकदम फंडामेंटल से चलोगे ना तो सारे क्वेश्चन आसान लगेंगे। देखो कैसे, यहाँ पे है एक्स क्यूब माइनस वन है और इसकी पावर है वन बाई थ्री। अभी तक के क्वेश्चन में हमने अंडर रूट वाले क्वेश्चन सारे डील किए हैं और जब भी अंडर रूट के अंदर कोई कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन आता था ना उसको हम टी बोल देते थे। यहाँ पर अंडर रूट नहीं है, यहाँ पर है क्यूब रूट, देखो पावर वन बाई थ्री है, तो हम अंदर वाले को क्या बोल देंगे, टी बोल देंगे एक्स क्यूब माइनस वन को। लेकिन अब देखो बाकी बाहर वाले जो बाकी लोग हैं ना वो भी इसको थोड़ा सा मतलब इसके साथ कॉम्पेटेबल होने चाहिए। अगर आप एक्स क्यूब माइनस वन को इसको टी बोलोगे तो आगे जाके हम क्या करते हैं, इसको डिफरेंशिएट करके इस डी एक्स को हटाने का जुगाड़ लगाते हैं। तो अगर मैं इसको डिफरेंशिएट करूँगा तो एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा, three x square multiply by d x minus one का जीरो हो जाएगा, बराबर टी का डी टी हो जाएगा। तो यार एक्स स्क्वायर डी एक्स, यहाँ पे एक्स है, एक्स की पावर पाँच है, लेकिन हमें तो एक्स डी एक्स के साथ में एक्स स्क्वायर की ही ज़रूरत है। तो यहाँ पर एक्स फाइव जो है उसमें एक्स क्यूब एक्स्ट्रा है, मतलब एक्स फाइव को आप ऐसे लिख सकते हो, एक्स फाइव डी एक्स है ना, x five into d x है, इसको आप ऐसे लिख लो x cube into x square into d x. तो जो एक्स स्क्वायर डी एक्स है ये तो डी टी में कन्वर्ट हो जाएगा, लेकिन फिर इस एक्स क्यूब का क्या करेंगे, तो फिर से ये चीज़ अपनी काम आ जाएगी। अगर हम एक्स क्यूब माइनस वन को टी बोलेंगे तो एक्स क्यूब अकेला क्या हो जाएगा, ये वन उधर चला जाएगा, टी प्लस वन हो जाएगा। यहाँ पर क्या डाल देंगे, टी प्लस वन। तो क्वेश्चन को आगे स्टार्ट करें इससे पहले आप एक्स फाइव के दो टुकड़े कर दो, एक्स क्यूब अलग कर दो और एक्स स्क्वायर अलग कर दो। अगर हम एक्स क्यूब को टी वगैरह मानेंगे तो जो एक्स स्क्वायर वाला पार्ट है ना वो डी एक्स के साथ में हो जाएगा, x square into d x अपना डी टी में चला जाएगा। तो ये, ये मतलब वही बात होगी, थोड़ा पास्ट में जाओ थोड़ा फ्यूचर में जाओ और समझ लो कि किसको अज्यूम करना, थोड़ा इनोवेटिव होना पड़ेगा। तो इस एक्स फाइव के दो टुकड़े कर देता हूँ, तो आई इक्वल टू क्या हो गया, integration of x cube minus one की power one by three multiply by x five के दो टुकड़े, एक तो हो गया एक्स क्यूब और एक हो गया x square dot d x. ये जो टुकड़ा है साफ साफ ये डी टी में चला जाएगा क्योंकि एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन हो जाएगा थ्री एक्स स्क्वायर। अब थ्री की टेंशन मतलब वो तो कांस्टेंट तो हम एडजस्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे टी किसको मैं बोले, एक्स क्यूब को बोले या फिर एक्स क्यूब माइनस वन को बोले। तो जो चीज़ कॉम्प्लिकेटेड है उसको आसान पहले बनाना चाहिए। यहाँ पे क्यूब रूट है ना इस एक्सप्रेशन का, तो इस एक्सप्रेशन को छोटा सा नन्ना सा एक एक्सप्रेशन बना लो, इसको हम क्या बोल देंगे, टी बोल देंगे। कुछ बच्चे इस ऊपर वाला जो क्यूब रूट है उसको हटाने के चक्कर में इसको टी क्यूब भी बोल देते हैं, वो भी तरीका ठीक है, लेकिन मैं, मैंने एक आदत बना रखी है, जब तक कोई खतरनाक, बहुत ही खतरनाक एक्सप्रेशन ना आ जाए, मैं तो ये जो क्यूब रूट है, स्क्वायर रूट है, उसके अंदर वाले को टी बोलूँगा, सिंपल सा टी। यहाँ पर भी वही बोलूँगा, let x cube minus one बराबर टी। तो इसको एक्स क्यूब अगर मैं जैसे यहाँ पर इसको तो हटा देंगे, टी रख देंगे, तो एक्स क्यूब की जगह ये वन उधर चला जाएगा, एक्स क्यूब बराबर टी प्लस वन हो जाएगा। उसको वहाँ डिफ्रेंशिएट करो या यहाँ डिफ्रेंशिएट करो, बात एक ही है। डिफ्रेंशिएट क्यों कर रहे हैं, ताकि ये अपना डी एक्स वाला भी हट जाए, वो भी डी टी में आ जाए। तो एक्स क्यूब का क्या हो जाएगा, three x square into d x बराबर टी का क्या हो जाएगा, डी टी। यहाँ पे एक्स स्क्वायर डी एक्स ये तैयार है, तो ये एक्स स्क्वायर डी एक्स यहीं रखो, तीन को उधर भेज दो, तो क्या हो जाएगा, x square into d x बराबर डी टी बटे थ्री, डी टी बाई थ्री हो गया। ठीक है, ये सारा सब्सटीट्यूट हम यहाँ पर कर देते हैं। तो देखो आई बराबर क्या हो जाएगा, integration of x cube minus one, उसकी जगह आ जाएगा टी, उसकी पावर वन बाई थ्री है तो टी की power one by three multiply by x cube है, एक्स क्यूब की जगह आ जाएगा टी प्लस वन, तो यहाँ पे आ गया t plus one multiply by x square into d x है, ये दोनों का कॉम्बिनेशन, दोनों का combination d t by three में चला जाएगा, डी टी बाई थ्री। ये जो वन बाई थ्री इसको तो निकाल लो बाहर, आई बराबर वन बाई थ्री इंटीग्रेशन हो, और जो टी की पावर वन बाई थ्री है ये दो फंक्शन मल्टीप्लाई में है, हम ऐसे इंटीग्रेशन को ऐसे नहीं करते, ये जो टी की पावर वन बाई थ्री है ना ये अंदर भेज दो, तो ये टी की पावर वन है, वन बाई थ्री और वन ये जुड़ जाएगी पावर्स, तो चार बटा तीन बन जाएगी। तो टी की पावर ये मल्टीप्लाई हुआ तो चार बटा तीन, ये वन से मल्टीप्लाई होगा तो टी की पावर वन बाई थ्री, बाहर कौन है d t, one by three हमने आगे लगाई दिया। तो इसको आप सोल्व कर लेंगे तो आई बराबर क्या हो जाएगा वन बाई थ्री, टी की पावर देखो फोर बाई थ्री है, इंटीग्रेशन करते टाइम पावर एक और बढ़ जाती है तो प्लस वन लगा दूंगा, तो चार बटा तीन प्लस वन क्या हो जाएगा, चार प्लस तीन बटा तीन, तो सात बटे तीन हो जाएगा। तो टी की power seven by three divide में भी सेवन बाई थ्री प्लस, अच्छा ये ब्रैकेट में है, ये सारा ब्रैकेट में होगा क्योंकि वन बाई थ्री बाहर है मल्टीप्लाई में। यहाँ पर क्या आएगा टी की power one by three plus one, तो टी की power four by three divide में four by three plus c constant आ जाएगा। अब यहाँ पर हम वापस टी की वैल्यू डाल देंगे, टी की वैल्यू क्या है एक्स क्यूब माइनस वन, यहाँ भी रख दूंगा और यहाँ पर भी रख दूंगा। और ये जो वन बाई थ्री है ना, तो इन दोनों में क्या होगा तीन ऊपर ऊपर आएगा, या फिर ये इस तीन से आप इन दोनों का तीन काट सकते हो, कॉमन लेके ये कट जाएगा। सोल्व कर लेना इजीली, यही मिलेगा हमें। तो फाइनल आंसर क्या मिला, आई बराबर टी की जगह ये एक्स क्यूब माइनस वन की power seven by three divide by seven plus t की जगह वो आ जाएगा एक्स क्यूब माइनस वन की पावर फोर बाई थ्री, ये चार है यहाँ पे, divide by four plus c, ऐसा बन गया। ठीक है, अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्तों ये है question number thirteen, I equal to x square integration of x square upon two plus three x cube की whole power three into d x, इसको हमें इंटीग्रेट करना है। अब यहाँ पे ना ना तो अंडर रूट है ना क्यूब रूट है, कुछ भी नहीं है, लेकिन यहाँ पर क्या है, नीचे की तरफ जो एक्सप्रेशन है, देखो खतरनाक सा एक्सप्रेशन अंदर की तरफ, उसकी पावर थ्री है। तो फिर भी जैसे अगर यहाँ पे अंडर रूट होता तो मैं अंदर वाले को क्या बोल देता, टी बोल देता। तो यहाँ पर क्या है, इसका क्यूब है, क्यूब रूट भी नहीं है, क्यूब है, तो फिर भी मैं इसके अंदर वाले को टी बोलूँगा। इसका एक और कारण है, जब मैं इसको डिफरेंशिएट करूँगा तो जनरली हम यही तो कंसेप्ट लगाते हैं कि उस चीज़ को टी मानो जिसका डिफरेंशिएशन dx के साथ में हो, है ना। देखो टू का तो ये कांस्टेंट की तो मैं टेंशन लेता ही नहीं, यहाँ पे एक्स क्यूब वेरिएबल देखो एक्स क्यूब, एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन क्या होता है, एक्स क्यूब का थ्री आगे आ जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर हो जाएगा, उस थ्री की भी टेंशन नहीं ले रहा, लेकिन एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन से पावर कम हो जाती है, एक्स स्क्वायर बन जाता है और वो इस डी एक्स के साथ में है। तो मैं एक्स क्यूब को टी मानूँ उससे बढ़िया पूरे को ही टी मान देता हूँ, क्योंकि कांस्टेंट से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कोई खास। तो इस पूरे को मैं टी बोल दूंगा तो क्या बन जाएगा, two plus let two plus three x cube बराबर टी।
तो इसको डिफ्रेंशिएट करके डी एक्स का जुगाड़ भी कर लेते हैं। तो टू का तो जीरो हो जाएगा, थ्री एक्स क्यूब का क्यूब जो थ्री है वो आगे आ जाएगा तो तीन तिया नौ, एक्स स्क्वायर डॉट एक्स का डी एक्स लगा देते हैं और टी का डी टी। तो एक्स स्क्वायर डी एक्स यहाँ पे तैनात है, देखो उस उसकी वैल्यू निकाल लेते हैं हम यहाँ से, ये उधर चला जाएगा तो ऐसा हो जाएगा एक्स स्क्वायर डी एक्स बराबर डी टी बटे नाइन। तो अब हम यहाँ पे सब्सटीट्यूशन लगा देते हैं, देखो क्या बन जाएगा, I equal to integration of x square d x, x square d x हो जाएगा डी टी बटा नाइन, तो डी टी ऊपर लिख लेता हूँ और जो बटा नाइन है उसको मैं बाहर लिख लेता हूँ वन बाई नाइन, ठीक है, और divide by two plus three x का क्यूब उसको हमने टी माना है तो टी, इसको टी माना है, इस बाहर वाला जो होल क्यूब है वो तो अपनी जगह आएगा ही आएगा, उसको थोड़ी हमने यहाँ पे टी में इंक्लूड किया, नहीं किया ना, वो तो अपनी जगह आएगा ही आएगा। तो ये हो गया, तो आई बराबर क्या हो गया one by nine t cube नीचे इसको ऊपर ले जाएंगे तो ऐसा हो जाएगा टी की power minus three dot d t. तो इसको हम एक्स की पावर एन के इंटीग्रेशन से उसके फॉर्मूले से कर लेंगे, तो इसमें हम एक जोड़ देंगे इंटीग्रेशन करते वक्त, वन बाई नाइन टी की power minus three plus one और नीचे भी माइनस थ्री प्लस वन, ठीक है, प्लस सी। तो टी की जगह वापस वैल्यू हम वो डाल देंगे two plus three x cube, तो क्या बन जाएगा आई बराबर ये माइनस थ्री प्लस वन क्या हो गया, माइनस टू हो गया, माइनस टू इससे नाइन से मल्टीप्लाई हो जाएगा तो माइनस अट्ठारह हो जाएगा। तो ऊपर की तरफ क्या है, एक्स टी की जगह ये आ जाएगा two plus three x cube की power minus two divide by नीचे नौ और माइनस दो माइनस अट्ठारह प्लस सी। आप चाहो तो ये जो माइनस टू है ना वो नीचे की तरफ आके होल स्क्वायर हो जाएगा, तो इसको ऐसे लिख सकते हो आई बराबर ये नीचे आ जाएगा माइनस अट्ठारह तो है ही, माइनस एक बटा अट्ठारह नीचे आ जाएगा तो क्या बन जाएगा two plus three x square का ऊपर माइनस टू तो नीचे प्लस टू प्लस सी, ये आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो I hope ये समझ में आ गया आपको। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन ये है, I equal to integration of one upon x into log of x की पावर एम है डॉट डी एक्स। यहाँ पे x ग्रेटर देन जीरो है, m is not equal to one है, तो ये तो चलो चीज़ें नॉर्मल ही है। हम क्या करें अब, तो यहाँ पे देखो यार वन बाई एक्स है और लॉग एक्स है, लॉग एक्स का तो डिफरेंशिएशन होता है ना वन बाई एक्स, तो लॉग एक्स को ही टी बोल देते हैं, है ना। लॉग एक्स का डिफरेंशिएशन क्या होता है one by x, one by x किसके साथ में, डी एक्स के साथ में, देखो है ना। तो लॉग एक्स को टी बोल दो, इतना बड़ा हिंट मिल गया हमें यहाँ पे। तो लेट लॉग एक्स बराबर टी, लॉग एक्स को टी बोलूँगा तो इसको डी एक्स का जुगाड़ कर लेते हैं, तो इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा तो लॉग एक्स का क्या हो जाएगा वन बाई एक्स, एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स और टी का क्या हो जाएगा डी टी हो जाएगा। तो अब यहाँ पे सब्सटीट्यूशन लगा ही देते हैं, क्वेश्चन तो वैसे ख़त्म हो गया अब। तो I equal to क्या हो गया इंटीग्रेशन ऑफ, देखो one by x d x, इसकी जगह डी टी, तो दिख रहा है आपको ये वन बाई एक्स और ये डी एक्स, इसकी जगह क्या आ जाएगा डी टी आ जाएगा, डिवाइड बाई वन अपॉन ई क्या लॉग ऑफ एक्स की पावर एम है, तो लॉग ऑफ एक्स को तो हमने मान लिया टी, तो टी की पावर एम आ जाएगा, नीचे आ जाएगा टी की पावर एम। अब टी की पावर एम को ऊपर ले आओ तो आई बराबर क्या हो जाएगा, टी की power minus m dot d t. अब इसको हम कैसे कर देंगे, एक्स की पावर एन के फॉर्मूले से कर देंगे ना, तो इसमें एक जोड़ देंगे तो ऐसा बन जाएगा आई इक्वल टू टी की पावर माइनस एम प्लस वन और नीचे भी minus m plus one plus c. T की वापस वैल्यू रख दो, तो टी की वैल्यू क्या है यहाँ पे देखो, लॉग एक्स है ना, टी की वैल्यू लॉग एक्स है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आई बराबर टी की जगह लॉग एक्स, तो लॉग एक्स की पावर माइनस एम प्लस वन है, तो इसको आप ए प्लस बी लिखो या बी प्लस ए लिखो, बात एक ही है, तो इसको मैं वन माइनस एम लिख देता हूँ, वन माइनस एम डिवाइड में क्या जाएगा, ये माइनस एम प्लस वन को लिख दो one minus m plus c, ताकि प्लस वाला आगे रहता तो थोड़ा अच्छा लगता है। ये हो गया अपना क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखो दोस्तों ये है question number fifteen, I equal to integration of x upon nine minus four x square into d x, ऐसा है। तो देखो दोस्तों अगर यहाँ पे इस एक्सप्रेशन पे अंडर रूट लगा होता तो मैं इसको टी बोल देता, इस पर इस पर क्यूब रूट लगा होता तो मैं इसको टी बोल देता, है ना, इसको इस इसका क्यूब होता तो भी इसको मैं टी बोल देता। क्यों बोलता? क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, कांस्टेंट की टेंशन नहीं होती हमें। एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, टू एक्स होगा, तो टू तो चलो यहाँ पे नहीं है ऊपर की तरफ, तो वो कांस्टेंट की फिर से टेंशन नहीं है, लेकिन टू एक्स के साथ क्या है, डी एक्स है, मतलब डी एक्स के साथ में ही इस एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन है। हमने लेक्चर की स्टार्टिंग में देखा था, उस फंक्शन को हम टी मानते हैं जिसका डिफरेंशिएशन डी एक्स के साथ में हो, है ना, वही कंसेप्ट यहाँ पर अभी लग रहा है। तो पहले इस NCERT में ना, NCERT की मतलब तारीफ करनी पड़ेगी कि जो क्वेश्चन का जो ऑर्डर है ना वो बहुत शानदार है। आपको धीरे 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 मतलब टफ क्वेश्चन भी समझा देंगे ना तो आपको ऐसा लगेगा यार ये तो टफ नहीं था, है ना, क्योंकि इसमें ना ग्रेजुअली इंक्रीज करते हैं लेवल, तो ये बहुत बढ़िया बात है। आप NCERT सोल्व करो ना तो स्टार्टिंग से करोगे तो मज़ा आ जाएगा आपको। तो क्या होगा देखो, आई यहाँ पे किसको टी बोलेंगे, इसको टी बोल देंगे, तो क्या हो जाएगा, let nine minus four x square equal to t. तो अब ये हो गया, तो इसको अब डी एक्स का जुगाड़ भी कर लेते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट कर दूंगा, नौ का डिफ्रेंशिएशन जीरो हो जाएगा, माइनस चार, तो माइनस चार, एक्स स्क्वायर का क्या होगा टू एक्स, वो टू और ये चार क्या बन जाएगा आठ हो जाएगा, आठ एक्स, और एक्स का क्या हो जाएगा डी एक्स बराबर टी का डी टी हो जाएगा। तो यहाँ पे एक्स डी एक्स है, एक्स इंटू डी एक्स है, तो आप भी एक्स इंटू डी एक्स तैयार कर लो, माइनस आठ को उधर भेज के, तो एक्स इंटू डी एक्स बराबर क्या हो गया डी टी बटे माइनस आठ। सब्सटीट्यूशन लगा देते हैं हमने, ये भी हो गया, डी एक्स भी तैयार कर लिया, यहाँ पे रख देते हैं। तो आई बराबर क्या हो जाएगा integration of x d x की जगह क्या आ जाएगा डी टी बटे माइनस आठ, तो यहाँ पे आ जाएगा d t upon minus eight. इधर क्या बचेगा वन अपॉन ये है नाइन, ये जो nine minus four x square है वो तो नीचे की तरफ है, तो नीचे की तरफ टी आ जाएगा, ऊपर वन, कुछ बचा ही नहीं तो वन लिख दिया मैंने। ये जो माइनस एक बटा आठ है ना, इसको तो निकाल लो बाहर, तो ऐसा हो जाएगा आई बराबर माइनस वन बाई एट, यहाँ पे डी टी बाई टी बच गया, डी टी बाई टी, तो I equal to minus one by eight, one by T का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग ऑफ टी मॉडुलस के साथ प्लस सी, तो टी की वापस आप वैल्यू डाल दोगे ये वाली, तो क्या आ जाएगा answer minus one by eight log of modulus, modulus के अंदर क्या ये modulus nine minus four x square plus c. तो आई होप दोस्तों आज का लेक्चर आपको समझ में आया है। सब्सटीट्यूशन की एक जो थिंकिंग होती है ना, जो एक इनोवेटिव आइडिया होता है, क्रिएटिव जो आइडिया होता है, वो उस टाइप का माइंडसेट आपका डेवलप हुआ है। आपको चीज़ों को समझ के थोड़ा एक्सपीरियंस खुद से लेना पड़ेगा, थोड़ा टीचर से लेना पड़ेगा, और फिर बहुत सारी मतलब प्रॉब्लम्स आपको करनी पड़ेगी, ठीक है। तो उससे इंटीग्रेशन पे ना बहुत शानदार टॉपिक है, बहुत मज़ा आएगा। देखो आगे से आगे देखते चलो अभी तो। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। थैंक यू वेरी मच, और बीच में आप प्रैक्टिस ज़रूर कर लेना, ठीक है दोस्तों।